हेलो एंड नमस्कार, स्वागत है आप सभी का। आज मेरे हाथ में एक लिस्ट है। ये लिस्ट है किस बात की, अभी कुछ दिनों पहले एक टेस्ट कंडक्ट किया गया था। मैं आपको बता देता हूं कि कई कैंडिडेट ऐसे भी होते हैं जो शायद फिनेंशियली किसी कारण से कैपेबल नहीं होते हैं। अब वो कैंडिडेट्स पीछे नहीं रहे, इसीलिए अनअकैडमी ने हर छह महीने में, लगभग मैं कहूंगा कि पहली बार नहीं हुआ है, इससे पहले भी ऐसा इनिशिएटिव लिया है और इस बार भी ऐसा इनिशिएटिव लिया है कि उनको जो है कुछ फिनेंशियल सपोर्ट किया जाए स्कॉलरशिप के जरिए, ठीक है। तो अब अनअकैडमी की तरफ से Judiciary सेगमेंट के लिए, स्पेसिफिकली Judiciary, किसी और सेगमेंट की बात नहीं कर रहा हूं मैं अभी हाल फिलहाल, मैं बात कर रहा हूं कि जितने भी Judiciary कोर्सेज हैं, आज आप देखो कि Judiciary कोर्सेज का जो प्राइस वर्थ है, सपोज करो कि आप ज्वाइन करते हो यहाँ पर 24 मंथ का, जैसे दो साल का कोई एलएलबी स्टूडेंट ले रहा है तो एक 76,000, 10% लेस कर भी लेते हैं तो भी एक अमाउंट 69,000 का फिगर दो साल के लिए होता है। साल भर के लिए भी ले रहे हो तो मान लीजिए पचास बावन हजार। अब हर एक कैंडिडेट्स के लिए इतना अफोर्ड करना पॉसिबल नहीं हो पाता, जो कि जेन्युइन रीजन भी होते हैं। लेकिन अगर वो कैंडिडेट्स अपने अंदर एक जुनून और एक टैलेंट को छुपा कर बैठा है तो उसके टैलेंट को कदर करने के लिए और इन चीजों को अफोर्डेबल बनाने के लिए अनअकैडमी की तरफ से ये एक टेस्ट ऑर्गेनाइज किया गया था, जिसको बोलते हैं अपन स्कॉलरशिप टेस्ट। मैं मान, मैं मानता हूं आप में से कई कैंडिडेट्स इसको एक कॉमर्शियल पैटर्न के एंगल से भी देखेंगे, बट मेरा मानना यह है कि कॉमर्शियल दुनिया के अंदर अगर टैलेंट को थोड़ा सा भी सपोर्ट मिलता है तो इसमें हर्ज क्या है, है ना। तो अब मेरे पास एक लिस्ट है साढ़े तीन सौ कैंडिडेट्स, यानी कि लगभग लगभग 350 कैंडिडेट से भी ज्यादा लोगों को सपोर्ट दिया जा रहा है फिनेंशियली, आर्थिक रूप से स्कॉलरशिप के फॉर्मेट के अंदर। और यहां पर इस कहने में मुझे बड़ा फक्र फील हो रहा है कि ये बहुत अच्छी चीज है, एक अच्छा मूव है। तो आपको मैं बताना चाहता हूं कि कौन-कौन से कैंडिडेट जो है Unacademy Judiciary स्कॉलरशिप टेस्ट के अंदर विजेता रहे थे। लेकिन उससे पहले मेरा आपसे एक सवाल है, मुझे एक जनरल सेंस में बताओ, कुछ समय के लिए भूल जाओ कि अनअकैडमी है या कोई प्लेटफॉर्म है या कोई टीचर या कोई स्टूडेंट है, एक लेमैन, एक आम आदमी के एंगल से सोचो कि क्या एक शैक्षणिक संस्था को, क्या एक एजुकेशनल इंस्टीट्यूट को इस तरीके से स्कॉलरशिप टेस्ट करवाते रहना चाहिए ताकि जो कैंडिडेट्स फाइनेंशियल किसी कारण से कैपेबल नहीं है उनको सहयोग मिले। आपका इस बारे में क्या कहना है मुझे कमेंट बॉक्स में जरूर बताना। मैं लिटरली जानना चाहता हूं कि आप लोगों का क्या मानना है।
मतलब हो सकता है कुछ एंगल से ये चीज सही हो नहीं हो, लेकिन स्टूडेंट को फायदा पहुंचे वो बहुत अच्छी बात होनी चाहिए। ये मुझे आप चाहे लाइव देख रहे हो या रिकॉर्डेड फॉर्मेट देख रहे हो, इसका मुझे आप कमेंट्स एक दो लाइन में जरूर बताइएगा, क्योंकि मेरा तो मानना है कि यस होना चाहिए, होना चाहिए। ओके, तो चलो अब आते हैं अपन यहां पर लिस्ट में। मेरे पास बहुत ही लंबी चौड़ी लिस्ट है, मैं उम्मीद करता हूं कि मैं सबके नाम <laughs> ले पाऊं। ओके, चलिए जी तैयार हो जाते हैं। यहां पर किस किस को मिला है कौन कौन सा स्कॉलरशिप। सबसे पहले देखिए ये वो टॉप फाइव लकीएस्ट कैंडिडेट्स कह दीजिए, मैं इनको लकीएस्ट नहीं कहूंगा, ये है इंटेलिजेंट कैंडिडेट जिन्होंने अपने दम पर लिया है, अपने दम पर, अपनी मेहनत के दम पर जो है अपना स्कोर सिक्योर कर रखा है। और इन कैंडिडेट्स को, इन पांच कैंडिडेट्स को, ये टॉप फाइव कैंडिडेट्स हैं, इनकी रैंक आप देख सकते हैं first, second, third, fourth, fifth. तो UJST में सबसे फर्स्ट रैंक रही है परीक्षित त्यागी जी, सेकंड रैंक रही है प्रीति चौधरी जी, थर्ड रहे अभिषेक सिंगल जी और फोर्थ हिमांशु अग्रवाल और उसके बाद फिफ्थ पृथ्वी जी। इन पांचों कैंडिडेट्स का 100% स्कॉलरशिप रहा है। 100% का मतलब इनका सिंगल रुपीस भी Judiciary की preparation में बीच में नहीं आएगा। मैं चाहता हूं कि यार इनके लिए इस वर्चुअल प्लेटफॉर्म पे क्लैपिंग तो होनी चाहिए, होनी चाहिए कि नहीं होनी चाहिए? क्योंकि देखो ये कैंडिडेट किसी सिफारिश वाले नहीं है, क्योंकि ऑनलाइन की दुनिया में जब आप जब भी टेस्ट वेट फाइट करते हैं ना, उसमें कोई सिफारिश नहीं लगती है, ठीक है। तो इसमें इन पांचों कैंडिडेट्स ने, परीक्षित है, प्रीति चौधरी जी, अभिषेक सिंगल जी, हिमांशु अग्रवाल जी और पृथ्वी जी, इनके लिए क्लैपिंग होनी चाहिए यार। अपनों में से है, अपने में से कोई बंदा जो है टॉप फाइव रैंक सिक्योर करके आया है। और एक और चीज, इन पांचों कैंडिडेट्स को मैं आप लोगों से मिलवाऊंगा कल की तारीख के अंदर। मिलना चाहते हो कि नहीं मिलना चाहते हो कमेंट बॉक्स में जरूर बताना। इन पांचों से मिलाऊंगा, आप भी देख लीजिएगा कि ये पांचों आर्टिफिशियल फिगर नहीं है, रियल पर्सन है जिन्होंने ये स्कोर सिक्योर किया है। ओके, चलिए अब इन पांचों के अलावा परीक्षित जी, प्रीति जी, अभिषेक जी, हिमांशु जी, पृथ्वी जी, अगर आप अभी इस लाइव क्लास को देख रहे हो या बाद में इस रिकॉर्डेड फॉर्मेट को देख रहे हो तो कमेंट बॉक्स में एक बार कुछ कमेंट अपने दिल से जरूर कीजिएगा। बाकी तो मुलाकात चर्चा करेंगे अपन कल वाली एक लाइव एपिसोड में। मैं आपको बता देता हूं, कल सुबह ग्यारह बजे एक लाइव एपिसोड करूंगा मैं आपके बीच में, जहां पर हम इन पांचों कैंडिडेट से मिलेंगे। इसके अलावा अब देखिए सेकंड कैंडिडेट्स, ये जो लिस्ट है ये आपके टॉप ट्वेंटी कैंडिडेट, देखो फर्स्ट से फाइव को तो हंड्रेड परसेंट स्कॉलरशिप मिल गया है, सिक्स से लेकर ट्वेंटी फाइव यानी कि आपके ट्वेंटी कैंडिडेट्स को, ट्वेंटी स्टूडेंट ऐसे हैं, ट्वेंटी learners ऐसे हैं जिनको जो है फिफ्टी परसेंट स्कॉलरशिप मिला। यानी कि अगर मान लीजिए कोई भी कोर्स अगर तीस हजार का है तो इनको जो कॉस्ट अवेलेबल होगी वो पंद्रह हजार पे होगी, फिफ्टी परसेंट स्कॉलरशिप। अब यहां पर किसी पर्टिकुलर कैंडिडेट ने शायद ऐप डाउनलोड करके अपना नाम भरते समय गलती से सिर्फ आर लिखा है, इसलिए उसका नाम हमें यहाँ पर दिखाई नहीं दे रहा है। बाकी मधुर जी हैं, मौलिक गर्ग जी हैं, योगेश जी हैं, हर्ष भारद्वाज जी, अक्षिता कटारिया जी, चाहत जी, अर्पित गुप्ता जी, रुचि जैन जी, सोयेश गौड़ जी, और इनके साथ साथ दीपू जी हैं, श्रुति जी हैं, अमनदीप कौर, शिवम सिंगला, रिया जी हैं, संगीता जी, नेहा गर्ग जी हैं, सूर्यांश मिश्रा जी हैं, नेहा अग्रवाल जी हैं और यशराज जी हैं। इनका भी स्कोर जो है यस यहां तक। तो ये जो कैंडिडेट्स हैं 25, जिनकी रैंक 6 से लेकर 25 के बीच में है, इनको जो स्कॉलरशिप मिला है प्रिपरेशन करने के लिए वो मिला है 50%, 50% स्कॉलरशिप रहेगा। अच्छा, ये स्कॉलरशिप मिलेगा कैसे? जिन जिन का नाम आ रखा है, हो सकता है वो कैंडिडेट्स इस बारे में सोच रहे हो कि सर नाम तो आपने बता दिया, अब बताओ कि सर ये स्कॉलरशिप हमको मिलेगा कैसे, मुकेम्बो खुश होगा कैसे? तो मैं आपको बता दूं, आपने जो <clears throat> आपने जो ईमेल आईडी प्रोवाइड कर रखी है ना अनअकैडमी ऐप डाउनलोड करते समय, जो आपने बेसिक डिटेल डाली होगी, फोन नंबर और ईमेल आईडी जो आपने डाल रखी है, उस ईमेल आईडी पर बाकायदा एक ऑफिशियल मेल आ रखा है, 100% आ रखा होगा। और अगर किसी तकनीकी कारण से आपके पास मेल नहीं आया है तो आप क्या करना, आप इस नंबर पे एक बार कॉल कर लेना, eight five eight five eight five eight five eight five. ये एक सपोर्ट का नंबर है, आप इसके जरिए क्या कर सकते हो, मेल डाल, आ, कॉल कर सकते हो और इनसे पूछ सकते हो कि सर मेरा नाम आया है स्कॉलरशिप में, अब बताओ क्या करना है आगे। आप इनसे जानकारी ले सकते हो। सर ये बिल्कुल सही डिसीजन है, पर सर अगर हर न्यू बैच स्टार्ट होने से पहले ये टेस्ट होने लगे तो और भी ज्यादा सही रहेगा। तो बिल्कुल सुबी जी वही तो बात बता रहा हूं। अब ये टेस्ट कब हो रहा है पता है? जब मैं 26 जनवरी को, मैं आपकी जानकारी के लिए बता दूं, इस टेस्ट में मैंने मामा शकुनी की भूमिका निभाई है। पूछो कैसे? मैंने कहा है कि भांजे टेस्ट अन स्कॉलरशिप टेस्ट तब कराओ जब 10 दिन बाद मेरा बैच आने वाला हो। <laughs> तो 26 जनवरी को बैच आने वाला है, 26 जनवरी को रेगुलर बैच है और उससे पहले इन सारे कैंडिडेट्स को स्कॉलरशिप मिलने वाली है। तो सुबी सिंह जी आपके बिना कहे ही ये बात जो है डन हो चुकी है। By the way I am not Mama Shakuni, I am very भोला भाला सीधा साधा लॉ टीचर, ठीक है जी। तो अब देखो मैं आपको बताऊं, ये देखिए 26 जनवरी को, 26 जनवरी रिपब्लिक डे को LINKING रेगुलर बैच भी आपके आ ही रहा है। तो डेफिनेटली सही समय पर आपने जो कमेंट्स किया है उसका आंसर यहां पर है, ठीक है जी। अब देखो यहां पर ये कैंडिडेट्स का 50% स्कोर रहा है, मैंने आपको बता दिया कैसे संपर्क करना है। अच्छा अब थर्ड स्लैब पे आ जाते हैं। ये तो क्या था, फर्स्ट स्लैब जो 100% पांच कैंडिडेट्स, उसके बाद 50% का स्लैब यानी कि टॉप 20 कैंडिडेट 6 से लेकर 25 तक। उसके बाद में लगभग लगभग 25 के बाद में अब आप ये सारे जो नाम देख पा रहे हैं ना, 26 प्रियंका लखन जी से लेकर आपके कंटिन्यूसली 100 रैंक तक, जो 100 रैंक जिन्होंने सिक्योर किए, मैं आपको बताना चाहूंगा इस टेस्ट के अंदर अप्रोक्सली 1500 से 2000 कैंडिडेट ने पार्टिसिपेट किया था। 1500 से लेकर आपके 2000 कैंडिडेट ने पार्टिसिपेट किया था। उनमें से ये टॉप 100 की लिस्ट मैं आपको बता रहा हूं, और इनके अलावा भी ताकि कोई कैंडिडेट जो अच्छा अटेम्प्ट कर रहा है उसको निराशा ना मिले, उसके अलावा भी उनको बेनिफिट दिया जाएगा। लेकिन यहां पर तो उनमें से ये 26 से लेकर 26 से लेकर आपके कहां तक जाएंगे, ये मामला आपके 100 तक, प्रीति जी से लेकर 100 तक। तो अब आपके यहां पर 26 नंबर पी से स्टार्ट हो रहा है, पी से स्टार्ट हो रहा है प्रियंका जी, और लास्ट में जाके पी फॉर प्रिया जी पे जाके खत्म हो रहा है। तो इन सभी कैंडिडेट को मैं फटाफट इनके नाम लेना चाहूंगा क्योंकि मैं रह नहीं पा रहा हूं। हाँ जी, प्रियंका जी, जसदीप जी है, प्रसून जी वशिष्ठ जी है, शिवम कुमार जी, हिमानी भारद्वाज जी है, नम्रता जी है, श्रेया श्रेया पांडे जी हैं, आशीष रंजन जी है, स्टीव रॉजर्स जी हैं, रचित जैन है, हिमानी पठानिया जी हैं, अमृत कश्यप, सुखनदीप सिंह है, एस वेदी, खुशबू सिद्दीकी, श्वेतांक सिंह, अभय राज शुक्ला, शशांक दीक्षित, ऋचा त्रिपाठी, निधि गुप्ता जी, यहां पर बब्बी टुकटुक, <laughs> अरे ये क्या नाम लिखा हुआ है, है ना, मुझे लग रहा है कि फॉर्म भरते समय इन्होंने कुछ और नाम लिख दिया, बब्बी टुकटुक, ये संजोग भी हो सकता है और षड्यंत्र भी हो सकता है। पीयूष पांडे जी यहाँ पर, यश प्रताप सिंह जी, हरप्रीत कौर है, अमरीन जी हैं, विशाल द्विवेदी जी, जसवंत सिंह जी, आरजे आदिल जी, आदर्श मिश्रा जी हैं, ऋषभ सिंगला जी हैं यहाँ पर, साक्षी जैन, आरशी, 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 ये आरशी स्क्वायर नहीं है, एक नाम गलत होगा, इन्होंने सरनेम की जगह गलती से फॉर्म आरशी भर दिया होगा। शिवाजी रमन वर्मा जी, मृणाली जी हैं, उसके बाद वंदना सिंह जी है, विवेक जी है, नितिन वशिष्ठ जी, आराची जी हैं, रुपिंदर कौर, अभय जायसवाल, विनी जी, शुभम वर्मा, अंकिता सैनी, अर्पित अग्रवाल जी, सुकृति जी अग्रवाल, हर्षिता जी श्रीवास्तव, अक्षत मेहता जी, उदित प्रताप सिंह जी, अजय बलहारा जी, यश गुप्ता जी, पल्लवी कौर जी, लर्निंग बर्ड स्वाति, अच्छा ये देखो इनकी संज्ञा है लर्निंग बर्ड, बेसिकली इनका नाम क्या है, स्वाति जी, ठीक है। शिवांशु शेखर जी है यहां पर, चाहत गर्ग जी, दीपिका, दीपिका आ, काली रमन जी है, चारू जी है, सुलेखा चौधरी जी है, डोबी जी है, सुकृति साहू जी है, अखिलेश सैनी जी, मंजोत जी है, रमनदीप कौर जी है, बुद्धि जी है, सृष्टि संकला जी है, उसके बाद शिखा सिंह जी है, सुरभि जी है, एम के सिंह है, एकता चौधरी जी, नसीर मोहम्मद जी है, परमिंदर जी है, हेमंत जी गोयल, श्रेयांश जी जैन और प्रीति जी। ये वो सारे कैंडिडेट्स हैं, है ना, ये वो सारे कैंडिडेट्स हैं। मिस्टर काल आया जी, मैं क्षमा प्रार्थी हूं आपसे, लेकिन ये जो क्लास है, ये जो क्लास है स्कॉलरशिप में जो कैंडिडेट सेलेक्ट हुए हैं उनकी है। तो अब अगर आप इस क्लास के अंदर मुझे कुछ कह रहे हो मैं सहन कर लूंगा, लेकिन अगर आपने इन स्टूडेंट के बारे में कुछ कहा तो शायद मैं सहन नहीं कर पाऊंगा, इसलिए आप क्षमा कीजिए। आप यहां पर इन स्टूडेंट को रेस्पेक्ट कर सकते हो तो कीजिए, नहीं तो कोई बात नहीं डियर, ऐसे मत बोलो। इन्होंने यार अपनी मेहनत से रैंक सिक्योर किया and it's not a time pass like something, ठीक है। पढ़ाई के लिए सवा आठ बजे की क्लास है। अब इस क्लास का नाम ही स्कॉलरशिप टेस्ट की रैंक डिक्लेरेशन था, ठीक है ना, thank you. और अगर डिग्निटी नहीं दे सकते तो यार मत करो ज्वाइन, यार मत किया करो अटेंड, फिर देखो दिल दुख जाता है। एक टीचर जो यूट्यूब पे पढ़ाने के लिए सिर्फ इसलिए नहीं आता है कि कोई भी कोई चीज ऐसी हो जाए, विद ड्यू रेस्पेक्ट मैं माफी चाहता हूं, लेकिन ऐसे कमेंट मत किया करो डियर। इनके डिसरेस्पेक्ट करने वाले कैंडिडेट्स को मैं तो क्या करता हूं, ईश्वर भी माफ नहीं करेगा शायद, ठीक है, क्योंकि ये लोग वो हैं जो फाइनेंशियल प्रॉब्लम को लड़कर भी अपने टैलेंट के दम पर hundred top hundred rank secure करके आए हैं, ठीक है। चलिए अब इनके अलावा मैं आपको एक बात जानकारी और दे देता हूं, एक जानकारी और दे देता हूं, और वो क्या होती है, वो ये है कि जो कैंडिडेट 101 से लेकर 101 से लेकर लगभग लगभग 350 या मेरे ख्याल से दो कैंडिडेट के मार्क इक्वल थे 352 तक जिनके स्कोर है, उन कैंडिडेट्स को भी यहां पर 25% का जो है वो स्कॉलरशिप इस एंगल से मिल जाएगा, ठीक है, इस एंगल से मिल जाएगा। पता है मैं बचपन के अंदर स्कूल में पढ़ा करता था, तो हमारी क्लास के अंदर एक छोटी सी कहानी फटाफट सुन लीजिए। हमारी क्लास के अंदर एक बहुत ही बड़े रईस घर से एक लड़का आया करता था, कार में छोड़ा छोड़ने आया करते थे उसके पापा जी। तो वो लड़का क्या है कि हमारे संस्कृत के टीचर के हमेशा कहते हैं कि सर आपकी संस्कृत वंस्कृत रहने दो, टाइम पास मत करो, पढ़ाना स्टार्ट करो। एक दिन हमारे संस्कृत के गुरुजी को जो है इस बात की बड़ी चुभन होगी। उस दिन की बात है, उस दिन के बाद से वो गुरुजी हमको हमारे उस स्कूल में दिखे ही नहीं, 3 महीने तक नहीं दिखे। चौथे महीने हम बाकियों के बच्चे, हम जो बाकी स्टूडेंट थे वो उनके घर पे गए, पता चला उनकी वाइफ से कि उनके गुरुजी जो है इस परिस्थिति के अंदर है कि वो अपने आप में डीमोटिवेट हो गए, उन्होंने पहाड़ा पढ़ाना छोड़ दिया। पता है जिस इंसान से आप प्रेम करते हो, जिस इंसान से आप प्यार करते हो, एक टीचर स्टूडेंट से सिर्फ पढ़ाने का काम नहीं करता, वो दिल से प्यार करता है। अब इस प्यार को आप बॉलीवुड वाली संज्ञा मत दीजिएगा, ये प्यार है जज्बातों वाला। जब जज्बात टूटते हैं ना, यहाँ नहीं लगती है, यहाँ लगती है। इसीलिए कभी ऐसे शब्द मत करो, क्योंकि मेरे उस संस्कृत के गुरुजी को आज भी मैं याद करता हूं दिल से। चलिए, तो यहां पर बेसिकली इनमें टॉप 5 कैंडिडेट्स कौन-कौन रहेंगे उनसे अपन मुलाकात करेंगे कल की क्लास में। और हमें यह जानना है क्योंकि ये वो कैंडिडेट्स हैं जिन्होंने कहीं क्लास व्लास नहीं कर, अपने दम पे जो है रैंक हासिल है जो कर रखी है। So I personally wish congratulation to all the candidates, और इनके साथ हम कल मुलाकात करेंगे। अगर आपको किसी तरीके की प्रॉब्लम आती है, अगर मान लीजिए स्कॉलरशिप एनकैश करने में आपको किसी तरह की प्रॉब्लम आती है, इन दैट केस अगर आपको कोई यहां से संपर्क ना मिल पाए, 8585 नंबर से संपर्क नहीं मिल पाए, तो आप LINKING सपोर्ट यानी कि जो टेलीग्राम चैनल है अपना LINKING LAWS Tansukh सर, उस पर चाहे तो at the rate Tansukh sir message कर देगा, मैं डेफिनेटली आपके मैसेज को फॉरवर्ड कराऊंगा ताकि आपका जो स्कॉलरशिप का राइट है वो आपको मिल सके। ठीक है जी, चलिए थैंक यू सो मच। फिर भी दिल से अगर कोई बात आपको ठेस पहुंची हो तो माफी चाहूंगा, लेकिन हाँ, स्कॉलरशिप प्राप्त करने वाले कैंडिडेट्स की योग्यता पर किसी भी तरह का कोई भी प्रश्नवाचक चिन्ह नहीं लगाया जाएगा। ओके जी, चलो thank you, thank you so much. 8:15 आपसे मिलूंगा aibe paperathon, और जिन कैंडिडेट ने गलती से यहां पर टाइम पास कर दिया है वो 8:15 वाली क्लास के अंदर ये पेपराथॉन सीरीज ज्वाइन करना। एविडेंस लॉ के लगभग 60-70 क्वेश्चन अब धुआं धुआं करने वाले हैं। Thank you, thank you so much.